आज हमारे धरने को इकतालीस दिन हो गए हैं और शांतिपूर्ण तरीके से हमने यहाँ धरना दिया है, लेकिन सरकार शायद अब ये चाहती है कि शांतिपूर्ण ढंग से हम आपकी बात नहीं सुनेंगे। तो हम भी सरकार को ये चेतावनी देना चाहते हैं कि जल्द ही हम ऐसा कुछ करेंगे जो आपकी खुद के लिए घातक साबित होगा। हम एक किसान के बेटे हैं, आप हमारी परीक्षा ना लें और पुनः हमें बहाल करें।
मैं मेरा नाम रेखा है, मैं टोंक डिस्ट्रिक्ट से हूँ, टोंक डिस्ट्रिक्ट के उनियारा ब्लॉक से। आज इकतालीस दिन हो गए हमारे धरने को, लेकिन सरकार के कानों में अब तक कोई जूं नहीं रेंग रही है। उन्होंने मतलब युवाओं का अब तक कुछ भी मतलब यहाँ पे आके सरकार का ऐसा कोई भी नुमाइंदा यहाँ नहीं है जो मतलब इन युवाओं की बात सुने। तो सरकार से यही कहना चाहते हैं कि अब इन युवाओं के धैर्य की परीक्षा ना ले और इनकी बातों को जल्द से जल्द सुने और हमें बहाल किया जाए।
मैं रामचंद्र नायक श्री गंगानगर से। लगातार हम यहाँ इकतालीस दिनों से शांति शांतिपूर्वक गांधी गांधीवादी तरीके से धरना कर रहे हैं और सरकार के तरफ से हमारे बीच में न ही कोई डेलीगेशन हुआ है, न ही सरकार के कानों तक जूं जूं रेंकी है। तो हम सरकार को ये चेताना चाहेंगे कि ये किसान के पुत्र है, ये जो यहाँ शांति तरीके से धरना दे रहे हैं तो इनके धैर्य की परीक्षा न ले और इनके बीच में आके वार्ता करे, वरना ये जो किसान के बेटे हैं वो जल्द ही जल्द एक दो दिनों में अपना जो डिसीजन लेके सड़कों सड़कों पर निकल गए तो उनके लिए आने वाले टाइम में मुश्किलें खड़ी होने वाली है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि सरकार तुरंत प्रभाव से जो हमें जो रोज़गार छीना था वो हमारा रोज़गार हमें लौटाए और हमें किसी तरीके से मजबूरन होके सरकार के खिलाफ कोई ठोस कदम न उठाना पड़े।
देखिए, आज हमारे धरने को चालीसवां दिन है, लेकिन सरकार अभी तक जिसके कानों पर जू नहीं रेंग रही है और हम भी इंतज़ार कर रहे हैं कि सरकार ज़रूर कुछ सकारात्मक करेगी। अब हमारे सबका Yuva Mitro का सब्र जवाब देता जा रहा है, तो हम भी एक दो दिन में अगर सरकार का सकारात्मक रुख नहीं रहता है, वो डेलीगेशन नहीं करवाते हैं या कोई उचित कदम नहीं उठाते हैं, तो हम खुद एक सकारात्मक सोच के साथ और सभी Yuva Mitro के आह्वान के साथ एक ठोस रणनीति के साथ आगे के कदम उठाएंगे, जो कि बड़ा ही महत्वपूर्ण और जो सरकार है वर्तमान में उसके लिए बड़ा घातक होगा।
समस्या होता है सर्दी से और और हमारे साथी की तबीयत भी खराब हो गई। जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होती है तब तक यहाँ पर धरने पर है। आश्वासन तो है अभी तक तो कुछ नहीं मिला।
हमारे किरोड़ीमल से कुछ टीवी से कुछ आश्वासन वैसे मिला।
इनकी जो संख्या है ना ढाई लाख वो कम कर दो, तो इनको तो दे ही दो, बाकी ढाई लाख में और बच जाओ को दे दो, मना थोड़ी है। आप ढाई के तीन लाख दो ना। इसलिए सरकार ये काम करेगी तो युवा खुश रहेंगे, युवा खुश रहेंगे तो हमारे देश का निर्माण होगा। तो हमारा देश किस पर निर्भर है? हमारी पीढ़ी है, भावी पीढ़ी है, सारा हमारे देश का कर्णधार है। इन युवाओं के लिए हम नहीं सोचेंगे तो किसके लिए सोचेंगे? कि वो ढाई के बजाय तीन कर दें तो इनकी संख्या कितनी है? छोटी संख्या है, तो बड़ी संख्या नहीं है, है ना। तो पाँच हज़ार कम कर दो भाई ढाई लाख में से, तो दो लाख पैंतालीस हज़ार और दे दो, हम तो खुश हैं। तो पहले इनको तो दो जिनका रोजगार छीना है, छीन लिया और देने की बात कर रहे हो। ये विरोधाभासी बात है सरकार की। ये सरकार को बहुत सहानुभूतिपूर्वक विचार करना चाहिए युवाओं के लिए, हमारी इस पीढ़ी के लिए।
देखिए, कल Youth Congress ने आवाज़ उठाई थी, शक्ति प्रदर्शन में Youth Congress वाले ही थे। हम तो rajiv gandhi yuva mitr शांतिपूर्ण तरीके से, गांधीवादी विचार तरीके से हम लोग यहाँ धरना दे रहे थे। हमारा कोई भी साथी युवा मित्र उस शक्ति प्रदर्शन में शामिल नहीं था और हम लोग ही हमारी मांग पूर्ण शांतिपूर्ण तरीके से ही मांग उठा रहे हैं, धरना शांतिपूर्ण तरीके से ही चल रहा है, चलता रहेगा। देख, हमारे परीक्षा चल रही है, परीक्षा में देखो सरकार रिजल्ट निकालती है, जब तक हम लोग शांतिपूर्ण तरीके से बैठे रहेंगे।
हमारा समर्थन पहले से ही है और इकतालीस दिन तक इन लोगों ने धीरज के साथ शांतिपूर्ण ढंग से अपना संघर्ष चलाया है और इनको सफलता तो मिलेगी, लेकिन हो सकता है इनके धीरज की परीक्षा ली जा रही हो, हो सकता है इनकी साहस की परीक्षा ली जा रही हो। इसलिए हमारा समर्थन तो ये हमारे तो हैं, हम चलो कि है ही नहीं है। हम तो चाहेंगे सरकार को रोजगार छीनने का नहीं, रोजगार देने का काम करना चाहिए। ये उल्टा काम कर रही है, जो रोजगार लगे तो उनका रोजगार छीन रही है। तो ये नई सरकार विचार करे इस बात पर कि जो उनकी राह है उस कारण से चारों तरफ देखो, बढ़ते ही सरकार के इतने टेंट लग गए, इतने धरने प्रदर्शन शुरू हो गए। ये दिखाता है कि उनकी कार्य प्रणाली ठीक नहीं है। अच्छा है, अभी तो उनको सुधरने का मौका है और हमारी शुभकामना है वो जल्दी सुधरे और सबसे पहले इन युवाओं को जहाँ ये थे वहाँ इनको रोजगार दे।